हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की रियल्मी C30S फोन में आप लोग ब्लूटूथ कीप स्टोपिंग प्रोब्लेम को कैसे सॉल्व कर सकते हो अगर आपके पास एक रि वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई वीडियो को स्टार्ट करते हैं ब्लूटूथ कीप स्टोपिंग प्रोब्लेम सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले आपर सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रोल डाउन करना है और यहां पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टेम का तो इस सिस्टेम के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है उसके बाद यहां पर एक ऑप्शन होगा इस रिसेट का देख सकते ह तो इस पे हम क्लिक कर देंगे reset के option पे click करते ही reset करने के लिए आपर बहुत सरे option मिल जाएंगे अगर आप लोगों को यहाँ पर से reset का option नहीं मिल रहा है तो आप लोग settings में guys यह लिख दीजिए reset तो यह वाला option आप लोगों को मिल जाएगा मिलने के बाद आप लोगों को reset wifi mobile and bluetooth पे click करना है और यहाँ पर नीचे reset settings का option होगा इस पे click कर दीजिए वापस से और एक बार click कर दीजिए दो बार click कर दीए यहाँ पर हमारा जो network setting है वो reset हो जाएगा और साथ में हमारा bluetooth settings भी reset हो जाएगा reset होने के बाद आपका जो bluetooth की stopping problem है वो जरूर से solve हो जाएगा उसके बाद आप लोगों क्या करना है गाई उसके बाद यहाँ पार एक apps का option होगा तो इस apps के option पे click करना है click करने के बाद see all apps पे click कर दीजिए और यहाँ पर से आप लोगों को bluetooth के option को ढूनना है ब्लूटूथ का option ऐसे ही नहीं मिलेगा गाज आप लोगों को एक setting करना होगा उसके लिए आप लोगों को इस three dot पे click करना होगा click करने के बाद so system का option है इस पे click करना होगा click करते देख सकते system application या option यहाँ पर आ गये है तो यहाँ पर देख सकती यह रहा bluetooth का option तो इस पे हम click करेंगे click करने के बाद storage and catchy का option होगा इस पे click करना है और यहाँ पर से clear storage पे click करके ok पे click कर देना है ऐसा करते ही आप लोगों का जो भी bluetooth का data, catchy वगर होगा वो सब delete हो जाएगा और आपका जो bluetooth कीप stopping problem है वो भी जरूर से solve हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने realme C30S phone में bluetooth कीप stopping problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते है कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई